सोशल मीडिया पर जैन समाज के सबसे लोकप्रिय Jain news channel channel Mahalaxmi की ओर से आप सभी को सादर jaijinendra. खास बात आज है शीतलनाथ भगवान जी का गर्भ कल्याणक और कल है हमारे पहले तीर्थंकर आदिनाथ भगवान जी का जन्म और तप कल्याणक। उन दोनों के बीच सादर जयनत करते हैं आज की शुरुआत। और इस बीसवें तीर्थंकर मुनिसुव्रत भगवान के अतिशयकारी BUNDI जिले के इस तीर्थ के साथ, RAJASTHAN के BUNDI जिले के केशोराय पाटन, जी हाँ, 1601 में यहाँ नाम पड़ा इस जगह केशोराय पाटन। बहुत गजब की कथा है यहाँ के अतिशयकारी मुनिसुव्रत भगवान के हरे रंग के साढ़े चार फुट के, ये चंबल नदी के ऊपर है बसा हुआ और ऊपर से बेसमेंट में यह थी, कोई ऊंची वेदी नहीं है पर खास बात है बिल्कुल धरा से थोड़ी सी ऊंची यह साढ़े चार फीट की अतिशय PRATIMA यहाँ पर मुनिसुव्रत। कहते हैं मोहम्मद गौरी आया था, उसने मूर्ति बंजक ने कहाँ कहाँ हमारी PRATIMA निशानी की और यहाँ भी भाले चलाए, सब कुछ चलाए। कहते हैं यहाँ की PRATIMA में गजब की बात थी, जहाँ भाला लगता, तलवार लगती, उस नोक से दूध की धारा निकलती। आज भी वह निशान साक्षात हैं। ऐसी और कोई PRATIMA आप नहीं देख पाएंगे जहां पर इस तरह की कहते हैं किस तरह मूर्ति बंजक ने किस तरह नष्ट करने की कोशिश की और किस तरह मूर्ति उसे कुछ नहीं हुआ और दूध की धारा से जिसका जवाब मिला ऐसा मिला कि वो भाग खड़ा हुआ। कहानी रोचक है पर असली बात यह है आज भी निर्मल भावों से वंदना करने से कहते हैं अपनी इच्छाओं की मन भावना हर तीर्थ में होता है। बस भाव निर्मल होने चाहिए, श्रद्धा के अंदर नमन जो हो, भक्ति के साथ सरलता के साथ हो, उसमें किंतु परंतु बट लेकिन चुनांची नहीं होना चाहिए। कहते हैं आज भी भगवान इन पाषाणों में बसते हैं और हर की इच्छा पूर्ति कहते हैं। कहते हैं ना कि बिन मांगे मोती मिले और मिलकर ना मिले कुछ। यही बात है कि यहाँ पर छप्पर फाड़ के मिलता है जो कोई श्रद्धा के साथ भक्ति आता है। पर हाँ, आज इसके सवाल के ऊपर है, दो साल पहले Channel Mahalaxmi टीम यहाँ पर गई थी, लेकिन अब वहाँ पर जो बदल गया एक साल से, हम पिछले पाँच छः महीने से लगातार नजर रखे हुए हैं, लेकिन अभी तक चुप थे। कोई कहते हैं बार बार मत बताओ, क्यों करते हो, मत कराओ, मत करो, लेकिन एक सीमा हो जाती है कि जिसके बाद बोलना पड़ ही जाता है। और आज समाज को जगाने की ज़रूरत है, इसलिए आज सबके साथ आए हैं कि कम से कम इस तरह की बातें दोहराई ना जाएं। अपने तीर्थों पर वैसे ही असुरक्षा के बादल मंडरा रहे हैं, ये काली घटाएं चारों तरफ हैं, कहीं ऐसी काली घटा का कोई दोष इस मंदिर पर नहीं आ जाए जो पहले सोलहवीं सदी के आसपास जब मोहम्मद गोरी के समय भी उससे पहले आया। आज की कहानी का मूल बेस यही आधार है। ये नोटिस बोर्ड लग रहा है बाहर, उसके पहले का बोर्ड लग रहा है MAHAVIR जयंती के वर्ष के बारे में, स्पेशल उत्सव के बारे में, लेकिन उसके पास ही यह नीचे एक PRATIMA, कोई कथित PRATIMA रख दी गई है।
किसकी है पता नहीं, कैसी है पता नहीं। लगभग इसको रखे हुए आठ नौ महीने से ज़्यादा हो चुके हैं। पहली बात सूचना हमें आज से पाँच छः महीने पहले मिली थी। हमने पहले संपर्क करने की कोशिश की, अब भी कोशिश कर रहे हैं वहाँ के मंत्री जी से, लेकिन संपर्क नहीं हो रहा, फ़ोन नहीं उठ रहा कि शायद हटा दी जाए। क्योंकि कहीं ना कहीं कहते हैं ना, आपने देखा है, कई जगह देखा होगा कि पेड़ के नीचे एक पत्थर रख दिया, पत्थर के आगे तेल की कटोरी रख दी और फिर वह बाद में उसको मंदिर बना दिया गया। यानी आज की तारीख में आपको विश्वास होगा कि सरकारी नालों के ऊपर भी ऐसे मंदिर बने हुए हैं आज की तारीख में। क्यों? बहुसंख्य खोपड़ियों के गिने हैं, कुछ भी कर सकते हैं। पर हमारे यहाँ अगर कुछ इस तरह से रख दिया जाता है तो कहीं ना कहीं वह धन काले बादल, अमावस की रात और खतरे की घंटी बन जाता है। इस तरह की कोई भी बात हो रही है हमारे मंदिर में, उसको तुरंत आवश्यक कार्रवाई करनी चाहिए। जब फुंसी छोटी होती है तो मवाद निकाल के बाहर निकाल दो, और कैंसर इंतजार करते रहोगे तो कैंसर की तरह नासूर हो जाती है, यह डॉक्टर भी कहता है और यह सामाजिक धर्म और सामाजिक न्याय भी कहता है। गलत है तुरंत रोक दो, नहीं तो वह ला इलाज हो जाएगा और फिर बाद में लड़ते रहोगे। और लड़ने की हमारे में ताकत नहीं है, क्योंकि हम तो पिटते पिटते डरपोक अंदर घुसने वालों में हैं, अपना तीर्थ चला जाए उसकी भी चिंता नहीं कर। आज फिर एक आवाज़ दे रहे हैं कि इस केशोराय पाटन पर BUNDI जिले के अंदर इस अतिशयकारी मुनीश्वर भगवान के इस मंदिर के बाहर, इस द्वार के पास, इस सूचना बोर्ड के पास जो इस तरह से रखा हुआ है उसको तुरंत हटाया जाए। यह जिम्मेदारी उस कमेटी की होती है जो साल भर पहले भी थी, जो आज। अक्षय कुमार जी को आपने बहुत रोलों में देखा है, हर तरह के मारधाड़ के अंदर, और बहुत कई बार रोमांटिक मूड में भी देखते हो और कभी सुपर हीरो के रूप में भी। पर आपको मालूम है एक अंदर जाते हैं, ये हर मंडे को उपवास रखते हैं, पर एक उपवास में इनकी बस हो ही जाती है हालत खराब। वैसे पहलवान हैं, आठवीं मंजिल से कूदते हैं, हजारों को पीटते हैं, पर एक उपवास में कहते हैं बस सिट्टी पिट्टी गुम जाती है। ये पहुंचे जैन समाज के साथ, जैन साधु के पास, कहते हैं सातवीं बार एक सौ अस्सी उपवास बस। कहते हैं हम सिंह निष्कृत व्रत इनको जानते नहीं होंगे। जब चार सौ सत्तावन दिन का जैन साधु करते हैं ना, जैसे प्रचंड सागर जी ने कैसे कई संत करते हैं, तब सोचिए क्या हुआ, एक सौ अस्सी के सात उपवास देख के ही इनकी खिड़की बन गई, नतमस्तक हो गए। और क्या क्या इन्होंने, इन्होंने बताया हर व्यक्ति को हफ्ते में एक दिन उपवास रखना ही चाहिए। क्यों? जरा सुन लीजिए अक्षय जी से।
jaijinendra. वैसे तो हमने इतिहास हमेशा सुना है, पढ़ा है, लेकिन आज इतिहास को हम देख रहे हैं। It's a history by itself. सातवीं बार 180 दिन उपवास करना। सच बताऊं तो मैंने हर सोमवार मैं एक दिन उपवास रखता हूं, हालत बुरी हो जाती है, लेकिन 180 दिन मतलब मैंने कभी नहीं सुना ऐसी बात। और ये उपवास किसके लिए? पूरी दुनिया के लिए, ताकि वो खुश रहें, सबकी खुशी के लिए, सबकी सेहत के लिए। ये भी कहना चाहूंगा कि आई होप, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि Jainism में कितना साइंस है, आई होप दुनिया में हर इंसान हफ्ते में एक बार उपवास जरूर रखे, क्योंकि ये उपवास जो है it is the best for mental health, physical health and spiritual health. ये तीन चीजें हैं जिसकी वजह से ये उपवास रखा जाता है। मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। स्वामी महाराज के चरण छूने का मुझे मौका मिला है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जाने से पहले बस यही कहूंगा, jaijinendra.
तारक मेहता का उल्टा चश्मा जानते हैं आप, उसमें थे एक कवि कथाकार शैलेंद्र लोढ़ा जी। आपको पता है वह जैन हैं, लेकिन कवि नहीं कहते वह मैं जैन हूँ। कहते हाँ मैं जैन माँ से पैदा हुआ पर एक जैन नहीं बन सका। और हम सब पाखंडी हैं, आप भी और मैं भी, ये भी और वो भी। वो कहते हैं मैं भी पाखंडी हूँ। आज हम तो अच्छा इंसान जिस दिन बन गए उस दिन जैन कहलाने के योग्य हो जाएंगे। बहुत कुछ कहते हैं कि आप नाम लिखवाने के लिए पंखे के ऊपर, चम्मच के ऊपर नाम लिखवाने के लिए बहुत कुछ दान दे देते हो, लेकिन अगर घर के आगे भिखारी आ जाए तो दो रुपए देने में हिम्मत नहीं होती है। रिक्शा पर चलते हो तो उसे पाँच रुपए का चार रुपए करवाने में पूरे घंटों लगा सकते हो, लेकिन किसी की जाके वहाँ मंदिर में मालूम नाम दिया जा रहा है तो एक लाख रुपए यूं ही दे जाते हो। फर्क है इस दान में और इस भक्ति में। साफ साफ उन्होंने शैलेंद्र ने क्या कहा कि मैं जैन माँ से पैदा होने के बाद भी जैन नहीं हूँ। ये उन्होंने अपने लिए नहीं कहा, हम सब के लिए कहा। क्यों कहा, जरा उन्हीं से सुन लेते हैं।
सही बता रहा हूं, आप देख लीजिए हिंदुस्तान के अंदर जितनी बावड़ियां, जितने प्याऊ, जितनी धर्मशालाएं, जितने मंदिर हम लोगों ने बनवाए, मेरे ख्याल से और किसी ने नहीं बनवाए होंगे। लेकिन एक बात कहना चाहता हूं, सुधर जाइए, सुधरना बहुत आवश्यक है। मंदिर की ध्वजा के लिए करोड़ों रुपए देने वाले, अगर घर के बाहर से कोई भूखा चला जाए तो वो धर्म कोई काम का नहीं होता। वाह वाह वाह। भोजनशाला में फोटो छपवाने के लिए लाखों रुपए दे देते हैं हम लोग, और भिखारी को दो रुपए नहीं दिए जाते हमसे। पाखंडी है हम लोग। मैंने आपसे एक वाक्य कहा था कि मैं जैन मां की कोख से पैदा हुआ। मैंने ये नहीं कहा कि मैं जैन हूं क्योंकि मैं हो नहीं पाया। तो होना बहुत मुश्किल काम है। जिस दिन मैं जैन हो गया मैं समझूंगा मैं इंसान हो गया। वाह वाह वाह। मैं हो नहीं सकता और हो नहीं पाया। हम लोग पाखंडी लोग हैं। धर्म ये नहीं है, धर्म वो है कि हम अपने कर्तव्यों का निर्वाह करें, वो धर्म है, और वो धर्म आवश्यक है, वो धर्म हमें निभाना चाहिए, लेकिन हम वो नहीं निभाते, हम पाखंड करते हैं। हम लोग हैं ही ऐसे, हम जताने की कोशिश करते हैं। तो
यह ACHARYA VIJAY RATN SUNDAR SURI जी महासाहब क्या कह रहे हैं पता ही है, अभी आपको सुनाएंगे। कह रहे हैं प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे मालूम? जवाहरलाल नेहरू जी। इतना तो मालूम है, पर आप में से ये नहीं जानते कि उनकी जब राज था, उनकी जब संसद थी, उनका जब शासन था, तब उसके अंदर जैनों के सांसदों की संख्या पाँच दो, नहीं नहीं, सात नहीं, बावन थी। आज ना पाँच है ना दो होती है, आज गजब की बड़ी बड़ी ज़ीरो होती है। अरे सत्ताधारी पार्टी टिकट भी नहीं देती है। कितना गिर गए हैं हम गिनती में भी और अपनी ताकत में भी। दावा तो यह है कि उससे ज़्यादा अवदान देते हैं, कल्याण के कार्य करते हैं, रोजगार देते हैं, टैक्स देते हैं, पर आज हमें दूध में पड़ी मक्खी की तरह बाहर निकाल दिया जाता है जब टिकट देने की बात होती है। खरी खरी समाज के सामने क्या कहा सामने, जरा सुनिए विजय रत्न सुंदर सूरी महाराज साहब से।
પ્લેન નહોતો. જવાહરલાલ નહેરુ જે દિવસે વડાપ્રધાન હતા એ દિવસે પ્રવીણભાઈ આઝાદીના સમયમાં સંસદમાં બાવન જૈનો હતા, બાવન, ફિફ્ટી ટુ. જે વખતે સાંસદોની સંખ્યા ઓછી ત્યારે ટુ થર્ડ જૈનો, બાવન. એકે નહીં. અત્યારે ક્યાં ગયું તમારું વર્ચસ્વ ને ક્યાં ગયા તમારું વિઝન ને ક્યાં ગઈ તમારી તાકાત? હું દિલ્હી જઈને આવ્યો ત્યારે મને ત્યાંના મુખ્ય માણસે કીધું, સાહેબ આ વાંચો સંસદનું લિસ્ટ, નહેરુના વખતમાં બાવન જૈનો સાહેબ, સાંભળવા કોઈ તૈયાર નથી, તમે લીંબુ રાખીને ફર્યા કરો.
ये कौन कलाकार है जो करे सपने साकार है। हम तो ये भी जोड़ेंगे साथ में। नियापक श्रवण नियम सागर जी, जबलपुर प्रतिभा स्थली के कुछ दिन पुराने चित्र दिखा रहे हैं आपको। क्या कला छिपी हुई है, बड़े बड़े कलाकार दांतों तले उनकी ना उन्होंने उस पर कहीं सफाई करी ना मिटाया, और उन्होंने पूर्णायु का एक सुंदर सा चित्र सामने बना दिया। प्रकृति की छटा के साथ प्रकृति और पर्यावरण से हमें मैत्री होनी चाहिए और साथ में पूर्णायु की आवश्यकता पर उन्होंने कितना सुंदर यह चित्र बनाया है। जितने मौजूद थे दांतों तले उंगली दबा रहे थे, उनकी कलम किस तरह चल रही थी और एक नया रूप सामने बोर्ड पर दे रही थी। विश्वास नहीं होता कि दिगंबर संत इस कला में भी इतने होशियार होते हैं। कोई गीतकार कोई होते हैं, कोई कवि होते हैं, कोई रोचक आवाज़ में होते हैं, कोई अच्छे प्रवचन देते हैं और कोई इतने बड़े चित्रकार होते हैं। ऐसा देखकर दांतों तले उंगली आप भी दबा लेंगे। जब ये चित्र देखते हैं खड़े खड़े उन्होंने जबलपुर की प्रतिभा ने बनाकर सबको रोमांचित कर दिया। पूर्ण आयु का चित्र देखिए कैसे बना रहे हैं, लोग हैरान हो रहे हैं और वह गजब ढा रहे हैं। यह कौन चित्रकार है। फिर मिलेंगे आपके साथ नई जानकारी के साथ। मिलते रहिए सुबह आठ और आठ, शाम आठ, ठाट बाट के साथ। सादा जय जिनेन्द्र।